Hare Krishna, Radhe Radhe. Welcome back to happy life with Kanha ji, जिसकी आज की वीडियो में आप हैं शिवानी के साथ। Happy life with Kanha ji की वीडियो में हम आज 3 अगस्त 2020 को पड़ने वाले सोमवार के व्रत के विषय में जानेंगे। बहुत सारे लोगों का ये कन्फ्यूज़न है कि उस दिन रक्षाबंधन है, सावन पूर्णिमा है, सावन का आखिरी दिन है, तो क्या उस दिन व्रत किया जाएगा? अगर व्रत किया जाएगा तो व्रत का उद्यापन कब होगा? तो आज की वीडियो में हम सब इन्हीं प्रश्नों के उत्तर जानेंगे। सबसे पहला सवाल, 3 अगस्त को रक्षाबंधन है और सोमवार है, तो क्या उस दिन सावन के सोमवार का व्रत रखा जाएगा? तो इसका जवाब है हाँ, सावन में पड़ने वाले सभी सोमवार का व्रत किया जाता है। इस वर्ष सावन में 5 सोमवार पड़ रहे हैं, जिसका आखिरी सोमवार 3 अगस्त को है, इसलिए उस दिन भी सावन के सोमवार का व्रत रखा जाएगा। जिस तरह से हम हर सोमवार का व्रत रखते हैं, एक समय भोजन करते हैं, शिव पूजा करते हैं, उसी तरह से 3 अगस्त को भी किया जाएंगे। अब दूसरा सवाल, अगर हम उस दिन व्रत करेंगे तो उस व्रत का उद्यापन कब होगा? व्रत का उद्यापन भी 3 अगस्त को ही किया जाएगा। यहाँ पर किसी किसी ने ये सवाल भी पूछा है कि सावन के सोमवार व्रत का उद्यापन कैसे करना है। सावन के व्रत के उद्यापन के लिए सबसे पहले भगवान शिव, माता पार्वती, पूरे शिव परिवार का विधिवत पूजन किया जाता है। ये पूजन आप घर में खुद भी कर सकते हैं या मंदिर में जाकर कर सकते हैं या घर पर किसी पुरोहित या पंडित को बुलाकर करा सकते हैं। शिव पूजन में सबसे पहले भगवान शिव का गंगा जल से अभिषेक किया जाएगा, उन्हें बिल्व पत्र अर्पित किए जाएंगे, फल, फूल और मिठाई अर्पण की जाएगी। धूप दीप जलाकर सोमवार व्रत की कथा करें और उसके बाद आरती करें। माता पार्वती को श्रृंगार का सामान अर्पण करें। सोमवार व्रत की पूर्णता के लिए भगवान शिव और माता पार्वती से प्रार्थना करें। हे भगवान, मैंने आपके इस सोमवार के व्रत का पालन करने का पूर्णतः प्रयास किया है। मेरे द्वारा की गई भूलों को आप कृपा करके क्षमा करें और मेरे इस व्रत को स्वीकार करें। इसके बाद यथाशक्ति फल, वस्त्र, मिठाई और दक्षिणा ब्राह्मण को देकर व्रत का उद्यापन पूर्ण करें। यदि आप चाहें तो व्रत के उद्यापन में व्रत की पूर्णता के लिए महारुद्राभिषेक करा सकते हैं।
हाँ, एक और बात, किसी कारणवश यदि 3 अगस्त को व्रत का उद्यापन नहीं कर पा रहे हैं तो क्या करें? अगर 3 अगस्त को व्रत का उद्यापन नहीं कर पा रहे हैं, वैसे तो 3 अगस्त को उद्यापन करना शुभ रहेगा, सावन का सोमवार है और सावन का सोमवार विशेष फलदायी माना जाता है, लेकिन अगर किसी कारण से नहीं कर पा रहे हैं तो अगले सोमवार को इस व्रत का उद्यापन कर सकते हैं। आशा है आपके प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा। अब इस वीडियो को यहीं पर रोकते हैं। हरे कृष्णा, राधे राधे।